तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बताने वाला हूँ, जैसा कि आप मेरे थंबनेल को देख के समझ गए होंगे, मैं आज आपको बताने वाला हूँ चार्जिंग से रिलेटेड टिप्स बताने वाला हूँ या मोबाइल चार्जिंग से रिलेटेड आपको टिप्स बताने वाला हूँ। दोस्तों ये जो टिप्स बताने वाला हूँ ये मैंने खुद फॉलो करा हुआ और मेरे को इससे फ़ायदा हुआ है या बोल सकते हैं ये इससे मेरे को बेनिफिट ही हो रहा है, तो ये बताने वाला हूँ। मैं कहीं से सुन के या कहीं से पढ़ के नहीं बता रहा हूँ, जो भी बताऊँगा बिल्कुल मैंने खुद को खुद के मोबाइल पे उसको इम्प्लीमेंट करा हुआ है, उसके बारे में बताने वाला हूँ। ये जो मैं टिप्स बताऊंगा आप इसको नॉर्मली, कोई ज़्यादा टफ टिप्स नहीं है, आपको नॉर्मली आप इसको फॉलो कर सकते हैं। तो दोस्तों जैसा कि सबसे पहली जो टिप बताने वाला हूँ यहाँ पर ये बताने वाला हूँ, एक अगर आपका पास मोबाइल सैमसंग का है या फिर एप्पल का मोबाइल है या फिर कोई सी भी कंपनी का मोबाइल है, ओप्पो, वीवो या वन प्लस, जो भी कंपनी का मोबाइल है, आपके जो मोबाइल के साथ आपको जो चार्जर या फिर जो केबल आपको मिलती है साथ में, आपको हमेशा अपने मोबाइल को ओरिजिनल चार्जर से ही चार्ज करना चाहिए। आपको कोई भी थर्ड पार्टी या फिर किसी और के मॉडल से चार्ज नहीं करना चाहिए, वो आपके मोबाइल को मोबाइल को हार्म कर सकता है। दोस्तों होता क्या है कि जो भी मोबाइल आपको, जो भी आप मोबाइल लेते हैं उसका जो चार्जर आपको मिलता है वो पर्टिकुलर उस मोबाइल के लिए बना रहता है, क्योंकि जो जो भी उसके अंदर चार्जिंग का पोर्ट होता है वो उसी चार्जर को सपोर्ट करता है, या फिर सकते हैं जो भी वाट रहता है दोनों के सेम रहते हैं, तो वो एग्जैक्ट चार्ज होता है और जिससे आपके मोबाइल को कोई हार्म नहीं होता, या फिर हो सकता है आपकी बैटरी को भी कोई प्रॉब्लम नहीं होती और आपकी बैटरी बहुत ही अच्छे से स्मूथली चार्ज हो जाता है। लाइक मैं आपको बता दूँ, ये सैमसंग का जैसे ये चार्जर है, तो आप हमेशा सैमसंग के मोबाइल यूज़ कर रहे हैं तो आपको हमेशा सैमसंग का चार्जर यूज़ करना है। उसके बाद जो आपको केबल मिलती है आपको हमेशा वही केबल यूज़ करना है, आपको कोई भी थर्ड पार्टी केबल यूज़ नहीं करना है। अगर आपके मोबाइल की चार्जर या केबल ख़राब हो जाए तो आपको हमेशा सैमसंग के सर्विस सेंटर से या फिर ऑनलाइन सैमसंग के स्टोर से आपको उसको ख़रीद लेना है और उसके बाद उसका यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहली जो टिप है यही है कि हाँ, आपको हमेशा ओरिजिनल एसेसरीज़ का ही यूज़ करना है। उसके बाद जो सेकंड बताने वाला हूँ वो है बहुत ही काम की, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि जब भी आप अपने मोबाइल को चार्ज करें तो हो सके तो मोबाइल को जो भी कवर लगे हुए हैं, लाइक अगर आप मोबाइल में कवर यूज़ करते हैं तो आपको अपने मोबाइल को हमेशा कवर निकाल के ही चार्ज करना है। जिससे क्या होगा कि मोबाइल अगर आप लगाते हैं चार्ज पे तो मोबाइल हीट होता है, क्योंकि मोबाइल जो चार्जिंग की जो वोल्ट होती है इलेक्ट्रिसिटी, उससे ये हीट होता है और अगर आपने मोबाइल में कवर लगा के रखा है उससे और ज़्यादा हीट हो जाता है। अभी जैसे ठंड के मौसम में ज़्यादा कोई फ़र्क नहीं पड़ता, अगर आप गर्मी में यूज़ कर रहे हैं और ऑलरेडी गर्मी है और अगर आप मोबाइल में ये लगा रहे हैं तो आपका मोबाइल बहुत ज़्यादा गर्म होगा, जिससे आपके मोबाइल की बैटरी को बहुत ज़्यादा हीट हो सकती है। तो हो सके तो आप जब भी अपने मोबाइल को चार्ज पे लगाएँ तो अपने मोबाइल का जो कवर है उसको रिमूव करें, उसके बाद ही चार्ज पे लगाएँ। उसके बाद जो थर्ड टिप बताने वाला हूँ दोस्तों ये है कि जब भी आप अपने मोबाइल को चार्ज पे लगाएं, कोशिश करें कि आप अपने मोबाइल को फ़्लाइट मोड पे ही डाल के चार्ज पे लगाएं। उससे फ़ायदा क्या होगा दोस्तों, फ़्लाइट मोड पे ऑन करने के बाद होगा क्या, जितने भी फालतू के आपके पास जो भी, मतलब फालतू क्या बोलूँ, जितने भी आपके मोबाइल में जो एक्टिविटी है लाइक डेटा, लोकेशन और ये सब जितना भी सब चीज़ें ये सब बंद हो जाएंगी। लाइक आपको चार्ज पे लगाना है तो आपको हमेशा अपने मोबाइल को फ्लाइट मोड पे ही करके चार्ज पे लगाना है। इससे आपके मोबाइल की जो चार्जिंग की स्पीड भी बढ़ जाएगी और फालतू के जो मतलब चार्ज होने पे जो मोबाइल गर्म होता है, क्योंकि उसमें आपकी नेट भी कनेक्टिविटी आ रही, कॉलिंग भी आ रही, ये सब चीज़ आ रही, तो उससे वो बचा रहेगा और चार्जिंग की स्पीड भी आपकी इंक्रीज़ हो जाएगी। उसके बाद जो फोर्थ टिप बताने वाला हूँ दोस्तों, जब भी आप अपने मोबाइल को चार्ज पे लगाएं उसको चार्ज पे लगाने के बाद यूज़ नहीं करना चाहिए। लाइक कुछ लोग तो देखा है उसमें गेम ही खेलते हैं या कॉलिंग लगा के बात कर रहे हैं चार्ज पे लगा के, वो बहुत दिक्कत वाला होता है। उससे आपको दो तरीके की दिक्कत होती है। अगर आप कॉलिंग पे हैं तो हो सकता है कि आपके मोबाइल ज़्यादा हीटिंग होने की वजह से कुछ फट जाए। आपने वैसे ही सुने होंगे बहुत सारे मोबाइल फट्स भी रहे थे, तो ऐसा हो सकता है। तो आपको हमेशा मोबाइल को विदाउट चार्जिंग पे यूज़ करने के बाद ही, मतलब बिना चार्जिंग के ही अपने मोबाइल को कॉलिंग पे यूज़ करना है। या अगर कुछ ज़्यादा इंपॉर्टेंट कॉल है तो आप बीटी का यूज़ कर सकते हैं, तो उससे ज़्यादा कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। बीटी वाला ब्लूटूथ हेडफोन का आप यूज़ कर सकते हैं, तो उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। बेटे कोशिश ये करेंगे जब भी आप अपने मोबाइल को चार्ज पे लगाएं तो ये एक्टिविटी ना करें, ना कोई गेम खेलें, ना कोई आप मोबाइल को चार्ज पे लगा के कॉलिंग करें, तो इससे भी आपके मोबाइल को नुकसान हो सकता है। और एक चीज़ कि अगर होता क्या है दोस्तों, जैसे मान लीजिए आपके मोबाइल, आपने मोबाइल लिया, आपके मोबाइल सपोर्ट करता है 20 वाट तक का चार्जर, और अगर आप उस पर हैवी चार्जर लगा रहे हैं फास्ट चार्जिंग के लिए 35 वाट, 30 वाट या 25 वाट का अगर आप चार्जर यूज़ कर रहे हैं तो उससे होगा कुछ नहीं, मोबाइल आपका जितने स्पीड से चार्ज होगा उतने स्पीड से ही चार्ज होगा, बट आपके मोबाइल को हार्म हो जाएगा, क्योंकि जो आपके मोबाइल जो सपोर्ट करता है वो 20 वाट तक ही सपोर्ट करता है। अगर आप उसमें और हैवी what डालेंगे तो वो वोट तो जाएगा बट वो चार्जिंग नहीं करेगा और आपके मोबाइल की बैटरी को हार्म करेगा। तो आप हमेशा ध्यान रखें अपने मोबाइल की जो भी सपोर्टेड चार्जर है उसी को यूज़ करें, उससे अदर कोई चार्जर को यूज़ नहीं करना चाहिए, वो भी आपके मोबाइल को बैटरी को हार्म करता है। तो ये चीज़ को भी आपको ध्यान रखना है। और कभी भी अपने मोबाइल को रात भर लगा के चार्ज पे लगा के तो छोड़ना ही नहीं चाहिए। बहुत सारे लोग होते हैं उन्होंने लगाया चार्ज पे और सो गए, सुबह उठे तो 100% ऐसा नहीं करना चाहिए, वो बहुत ज़्यादा नुकसानदेह होता है। उसमें होता क्या है दोस्तों, आपका मोबाइल एक टाइम तक फुल चार्ज हो जाएगा, चार्ज होने के बाद उसके मोबाइल में बैटरी तो अब बैटरी में तो कुछ जाएगा नहीं, मतलब बैटरी तो फुल हो चुकी है, बट जब आपने उसको लगा के रखा है वो ओवर हीट होता रहेगा, ओवर चार्ज होता रहेगा, जिससे मोबाइल गर्म होगा। मोबाइल गर्म होने के बाद आपकी बैटरी को इफेक्ट करेगा। तो बहुत सारे लोगों के साथ ये होता है, अधिकतर उनकी बैटरी का ख़राब होने का कारण सबसे ज़्यादा मेजर ये रहता है कि वो ओवर लाइट चार्ज करते हैं। तो ऐसा नहीं करना चाहिए, नाइट में भी नहीं, अगर आप मान लो दिन में भी आपने अगर चार्ज पे लगाया है तो अगर वो फुल चार्ज हो गया तो उसको एक्स्ट्रा चार्ज करना ही नहीं है। उसको हो सके तो आप पाँच मिनट बाद ही निकाल लो, हो सके तो तुरंत ही निकालो, उसको वेट ही मत करो कि हंड्रेड के अबव होने दो घंटे दो घंटे लगा हुआ है, ऐसा नहीं करना चाहिए, वो सबसे ज़्यादा हार्मफुल होता है, तो उसको भी ध्यान रखना है। और एक चीज़ और हो, आपको हमेशा अपने मोबाइल को नॉर्मल टेम्परेचर पे ही चार्ज करना है। लाइक अगर आप मतलब 23, 24 टेम्परेचर पे ही उसको चार्ज करना है, ना कोई ज़्यादा ज़्यादा नॉर्मल जब बोलते हैं ज़्यादा कम टेम्परेचर पे चार्ज करना है या फिर ज़्यादा हार्मफुल बोले तो जहाँ गर्मी वाला टेम्परेचर हो वहाँ भी टाइप चार्ज नहीं करना, ज़्यादा ज़्यादा हॉट पे करना है, ज़्यादा ना ज़्यादा कोल्ड पे करना है, आपको नॉर्मल पे करना है, जो कि अपनी ह्यूमन बॉडी एब्जॉर्ब करती है। सेम टेम्परेचर पे आपको अपने मोबाइल को चार्ज करना है और उसको कभी भी मतलब एक कोई सामान रख के चार्ज नहीं करना। मान लीजिए आपने मोबाइल चार्ज पे लगाया, उसके ऊपर कुछ सामान रख दिया, वो भी बहुत ज़्यादा हार्मफुल होता है। तो उसको नॉर्मली जहाँ चार्ज पे लगे उसके ऊपर कुछ सामान ना रखें, नॉर्मल चार्ज पे रखें, ताकि वो सही तरीके से चार्ज हो, उसमें कोई प्रॉब्लम ना हो। दोस्तों ये जो टिप्स बताई हैं मैंने खुद अपने मोबाइल में फॉलो करी हुई है और मुझे इसका रिजल्ट बहुत ही अच्छा मिला है। तो दोस्तों मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको ये मेरी वीडियो कैसी लगी, या फिर जो मैंने टिप्स दी हैं आपको कैसे लगे, ये सही है या गलत है। अगर आप मुझे कुछ सजेशन देना चाहते हैं या कुछ ऐड ऑन करवाना चाहते हैं तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। और अगर आप अभी तक अगर आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया दोस्तों प्लीज़ मेरे चैनल Subscribe करना ना भूलें, ताकि मेरे चैनल पर जल्द से जल्द मैं टेन के तक पहुँच सकूँ। उसके बाद बहुत अच्छी अच्छी वीडियोज़ लाने की कोशिश करूँगा। और हो सके तो आप मुझे इंस्टाग्राम फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें। इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो थैंक यू दोस्तों।